चुनाव में nitendra singh rathore कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। चुनाव प्रचार के अंतिम चरण में उन्होंने प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। पृथ्वीपुर के गौर गांव पहुंचे नितेंद्र सिंह से बंसल न्यूज ने खास बातचीत की है। कांग्रेस प्रत्याशी nitendra singh rathore ने कहा है कि ये उनकी पिता की विरासत वाली सीट है और कई सपने जो उनके पिता ने देखे थे वो उन्हें पूरा करना चाहते हैं।
आज हम मौजूद हैं पृथ्वीपुर विधानसभा सीट में, जहां से कांग्रेस के प्रत्याशी nitendra singh rathore चुनाव प्रचार कर रहे हैं। आप देख सकते हैं बच्चों से लेकर बड़े तक सभी के जो है सर पर दुपट्टा है, कांग्रेस का झंडा है और प्रचार करने निकले हैं। हम बात करेंगे, आज आप चुनाव प्रचार में हैं, बहुत कम समय बचा है, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे हैं?
मुद्दे तो बहुत सारे हैं आज की तारीख में। सबसे पहला तो ये है कि आज जो किसान, गरीब, मजदूर जो महंगाई से पिस रहा है और महंगाई ने कमर तोड़ के रखी है, इसका पूरा श्रेय जाता है भारतीय जनता पार्टी की सरकार। पहले 15 वर्ष थी और अभी लगभग 18 महीने से उनकी सरकार है। बड़े बड़े वादे उन्होंने किए थे। तमाम तरीके के मुद्दे हैं, क्योंकि इस क्षेत्र का सबसे बड़ा मुद्दा अगर कोई है वो ये है कि हमारा मजदूर किसान मजबूरी में पलायन करके बाहर चला जाता है और उसके लिए पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जिसको 15 वर्ष पहले हुए और अभी 18 महीने हो गए, वो जिम्मेदार है।
ऊपर से नीचे तक इनको दिखाएं कि किस तरीके से चुनाव प्रचार की अंतिम बेला है और देख सकते हैं माथे पर तिलक है, पूरा कुर्ता भी लाल हो गया, शायद थक भी गए होंगे। तो हम चाहेंगे बैठ के 2 मिनट हम बात करते हैं कि किस तरीके से चुनाव प्रचार का कार्यक्रम रहता है और क्या क्या दिनचर्या रहती है आजकल से आप?
अब सब सुबह निकल जाते हैं और रात को लौटते हैं, तो बस कुछ नहीं, आनंद आता है अपने लोगों के साथ। जो मेरे पूजनीय पिताजी जिन्होंने 40 वर्ष जनता की सेवा की, ये सब हमारा परिवार है। उन्होंने कभी अपना परिवार राठौर परिवार नहीं माना। उन्होंने हमेशा इस क्षेत्र के एक एक नागरिक, बुजुर्ग, माताएं, बहनें, युवा, नौजवान, इन सबको अपने परिवार का साथी माना। और मैंने भी अब संकल्प लिया है कि ये सब मेरा परिवार है और यही मेरा जीवन है।
अब क्या ऐसे काम है जो आपको लगता है कि उनको आप करना चाहिए ताकि वो फुटप्रिंट कहलाए कि brijendra singh rathore के बेटे ने उनके लिए ये काम किया?
तो सबसे महत्वपूर्ण काम जो मेरे पूजनीय पिताजी चाह रहे थे, सबसे पहले तो उनका एक सपना था कि नदी का पानी तालाब में और तालाब का पानी खेत में लेकर आना है। दूसरा महत्वपूर्ण सपना मेरे पिताजी का था कि पर्यटन का विस्तार करना बुंदेलखंड में, और पर्यटन का विस्तार से उन्होंने 15 महीने की जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी उसकी शुरुआत उन्होंने राम राजा की नगरी ओरछा से की थी, जहां नमस्ते ओरछा कार्यक्रम का आयोजन हुआ था। और उससे ओरछा को न केवल हिंदुस्तान में,
बहुप्रतीक्षित उनका कार्यक्रम था नमस्ते ओरछा, जो brijendra singh rathore ने सजोया था।
बिल्कुल उसका उद्देश्य यही था कि पर्यटन का विस्तार हमारे बुंदेलखंड में हो। यहाँ कई ऐतिहासिक धरोहर हैं, उदाहरण के तौर पे यहाँ वीर सागर का तालाब है, वहाँ मंदिर है, अचरू माता का मंदिर है, यहाँ मोहनगढ़ का किला है, मड़खेरा का सूर्य मंदिर है और तमाम जगह हैं जो मेरे पिताजी चाहते थे कि एक पर्यटन का सर्किट बनाया जाए और पर्यटन के माध्यम से युवाओं को रोजगार दिया जाए। तो ये दो जो महत्वपूर्ण सपने थे उसको लेके मुझे काम करना है। उसके साथ साथ जो भी अधूरे कार्य वो मुझे पूरे करने हैं।
अच्छा, युवा, आप युवा हैं तो कहीं ना कहीं एक रोजगार की बात आती है युवाओं को, तो उसके लेकर कुछ प्लान है किस तरीके से?
मैं निश्चित रूप से, मैंने आपको भी बताया कि मेरे पिताजी चाहते थे कि इस बुंदेलखंड में कई ऐतिहासिक धरोहर है, मैंने कुछ नाम भी अभी आपको गिनाए, और लगभग 40 चंदेलकालीन तालाब है हमारे क्षेत्र में। तो मेरा प्रयास होगा कि पर्यटन का विस्तार इस क्षेत्र में हो, जिससे मेरे युवा साथियों को रोजगार मिले। जो भारतीय जनता पार्टी ने सबसे बड़ा धोखा क्योंकि युवाओं के साथ किया, मुझे वो करना है।
तो बिल्कुल ये है nitendra singh rathore, जिनका सपना है कि वो पिता की विरासत को आगे बढ़ाएं और कई सपने ऐसे हैं जो उन पूरा करना चाहते हैं, शायद फुटप्रिंट के तौर पर छोड़ना चाहते हैं कि जो उनके पिताजी करना चाहते थे वो काम वो नहीं कर पाए हैं। अब देखना ये हुआ कि इस युवा को चुनावी मैदान में जनता का कितना समर्थन मिलता है। आप देख सकते हैं लगातार जयकारे लगाए जा रहे हैं, हर एक गली में कांग्रेस के झंडे हैं और अपने जो क्षेत्र के नेता स्वर्गीय brijendra singh rathore थे उनके बेटे के साथ यहाँ की जनता साथ दे रही है। अब देखना यह होगा कि 30 तारीख को जब मतदान होगा तो जनता किसके पक्ष में होती है। विजय सेजकर के साथ सूरज शर्मा, बंसल न्यूज।